प्रतीकांपमक तस्वीर मुंबई, मुंबई के वान खेडे स्टेडियम में शनिवार को IPL माच के दौरान 24 साल की एक महिला से कथित रूप से छेड़ चाड़ करने वाले एक व्यक्ती को गिरफतार किया गया है. एक वरिष्ट पुलिस अधिकारी ने कहा कि अखटना शनिवार शाम दिल्ली डेल डेवल्स और मुंबई इंडियम्स के बीच माच के दौरान हुई. अधिकारी ने कहा, पीड़ता ने शिकायत दी कि स्टेडियम में पानी वितरित करने वाले गेंदराज दादलाल सत्नामी ने उन्हें अनुचित तरीके से चुआ. स्टेडियम में मौझूद पुलिस करनियों ने मदद के लिए पहुचने के बाद सत्नामी को पकड़ लिया, पुलिस और पायुक्त मनुज कुमार शर्मा ने कहा कि इस मामले में प्राथमे की दर्ज की गई है और आरोपी को यौन उत्पीडन करने से समबंदित हाड़न सा समकी दारत 354-1 के तहट गिरफतार किया गया है, उसे दो दिन की पुलिस हिरासत में भेजा गया है, इस ख़बर को NDTV टीम ने संपादित नहीं किया है, यह संडिकेट फीट से सीधे प्रकाशत की गई है, हिंदी न्यूज से जोड़े अन्य अपडेट लगातार हासल करने क लिए हमें Facebook और Google प्लस पर जॉइन करें, Twitter पर follow करें